नमस्कार दोस्तों, MPN Academy में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। प्रस्तुत है weekly current affairs test series. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग 1 से लेकर 7 जुलाई 2023 तक के समसामयिक घटनाक्रम पर आधारित 30 महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में व्याख्या के साथ हल करेंगे। दोस्तों, यदि आपने MPN Academy का टेलीग्राम का पब्लिक पेज ज्वाइन नहीं किया है तो अवश्य ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम पर सर्च कीजिए MPN Academy, इस प्रकार से लोगो आपको दिख जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए उसे। क्या क्या आपको मिलेगा वहाँ पर, इंपॉर्टेंट अपडेट्स और न्यूज़ मिलेगी बीपीएससी एग्जाम से संबंधित, फ्री प्लानिंग और स्ट्रेटजी की PDF मिलेगी आपको इस टेलीग्राम पेज पर। टॉपर के रिजल्ट्स अनाउंस किए जाते हैं MPN Academy ऐप के जो टेस्ट सीरीज होते हैं Current Affairs और स्टैटिक पोर्शन के, और MPN Academy यूट्यूब चैनल के वीडियो अपडेट्स भी आपको मिलेंगे। तो इस पेज को अवश्य ज्वाइन कीजिए। पहला प्रश्न है, टेम्पालिंग गुफा किस देश में स्थित है? In which country is the Tempa Ling cave located? The right answer is option number A, Laos. News में क्यों है? उत्तरी लाओस में एनामाइट पर्वत श्रृंखला में टेम्पालिंग गुफा में उत्खनन से ऐसे सबूत मिले हैं जो बताते हैं कि मानव लगभग छप्पन हजार वर्षों से टेम्पालिंग गुफा के आसपास निवास कर रहे हैं, जो पिछली धारणाओं को चुनौती देता है। सात मीटर गहराई में पाए गए पैर की हड्डी के टुकड़े की खोज से संकेत मिलता है कि आधुनिक मानव इस क्षेत्र में छियासी हजार से अड़सठ हजार वर्ष पूर्व आए थे। टेम्पालिंग के साक्ष्य ने दक्षिण पूर्व एशिया में होमोसेपियंस के आगमन की समय अवधि को और पीछे कर दिया है। गुफा में डेढ़ लाख वर्ष पुराना एक दांत पाया गया था, जो इसे विलुप्त मानव रिश्तेदार डेनिसोवियन की उपस्थिति से भी जोड़ता है। विश्व खनन कांग्रेस 2023 की मेजबानी किस शहर ने की? Which city hosted the World Mining Congress 2023? The right answer is option number B, Brisbane. Australia के ब्रिस्बेन में आयोजित 26वें विश्व खनन कांग्रेस में इंडियन पैवेलियन ने खनन ऊर्जा क्षेत्र में देश की तकनीकी शक्ति और सतत विकास प्रथाओं के प्रति अपनी प्रतिबद्धता का प्रदर्शन किया। विश्व खनन कांग्रेस वैश्विक खनन एवं संसाधन उद्योगों के लिए अग्रणी अंतर्राष्ट्रीय मंच है। इसका संचालन त्रैवार्षिक आधार पर काटोविस पोलैंड में स्थित एक अस्थायी सचिवालय द्वारा किया जाता है तथा यह संयुक्त राष्ट्र से संबद्ध है। डेब्रीगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? In which state is the Debrigarh wildlife sanctuary located? The right answer is option number B, Odisha में।
न्यूज़ में क्या है, ओडिशा के बरगढ़ जिले में स्थित इस अभ्यारण्य को आसपास रहने वाली मानव बस्ती से पूरी तरह मुक्त कर दिया गया है। राज्य वन और पर्यावरण विभाग के अनुसार डिब्रीगढ़ अभ्यारण्य, जिसे एक बाघ अभ्यारण्य बनाने का प्रस्ताव है, में बड़े एवं मांसाहारी पशुओं के लिए उच्च शिकार पाए जाने की बहुत संभावना है। इस अभ्यारण्य की प्रसिद्धि का एक अन्य कारण प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी वीर सुरेंद्र साई हैं, जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह के दौरान इसी अभ्यारण्य के भीतर स्थित बारापथारा में अपना ठिकाना बनाया था। पेन पिंटर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been honoured with the PEN Pinter Award 2023? The right answer is option number C, Michael Rosen. बच्चों के लेखक और ब्रिटिश कवि माइकल रोशन, जो कि 77 वर्ष के हैं, को उनके साहित्यिक योगदान के लिए इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पेन प्रिंटर पुरस्कार की स्थापना वर्ष 2009 में इंग्लिश पेन संस्था द्वारा की गई थी, जो एक वैश्विक साहित्यिक नेटवर्क का संस्थापक केंद्र है। यह संस्था साहित्यिक और मानवाधिकारों को बढ़ावा देती है। जिन स्टूडेंट्स को उनहत्तरवीं बीपीएससी प्रीलिम्स एग्जाम के लिए Current Affairs का PDF चाहिए, उसके बारे में जानकारी यहाँ पर दी जा रही है। लेकिन आइए सबसे पहले यह जानते हैं कि MPN Academy का PDF ही क्यों, क्योंकि दोस्तों हमने करके दिखाया है। आइए पिछले चार साल और पांच एग्जाम्स की परफॉर्मेंस आपको दिखाते हैं। छियासठवीं बीपीएससी प्रीलिम्स का एग्जाम 2020 में हुआ था। कुल प्रश्न MPN Academy PDF से टैली हुआ है 36। Bihar SI प्रारंभिक परीक्षा 2021, क्योंकि 2021 में बीपीएससी का कोई एग्जाम हुआ ही नहीं कोविड के कारण से, तो जो सेकेंड बेस्ट एग्जाम हुआ है वो हमने लिया है। उसमें शिफ्ट वन और शिफ्ट दो दोनों मिला करके इकतीस प्रश्न टैली हुए हैं। सड़सठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा 2022 में एक बार तो कैंसिल हो गया था और फिर उसके बाद री एग्जाम हुआ, दोनों मिला करके उनसठ प्रश्न टैली हुए हैं। बीपीएससी सीडीपीओ प्रारंभिक परीक्षा 2022 में ही 30 प्रश्न टैली हुआ है MPN Academy PDF से। और अभी हाल ही में अड़सठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा 2023 में हुआ है और इस बार के प्रश्न बहुत ही हार्ड थे, यहाँ भी प्रश्न टैली हुआ है 23। तो दोस्तों आपने देखा चार साल पांच exams, consistency at its best. MPN Academy दोस्तों कंसिस्टेंसी के लिए जाना जाता है। कुल मिलाकर के MPN Academy current affairs PDF से इन पांच एग्जाम्स में 217 प्रश्न पूछे गए थे Current Affairs से संबंधित और 179 क्वेश्चंस टैली हुआ है MPN Academy PDF से। तो परफॉर्मेंस क्या रहा, 82.49% and that is MPN Academy for you दोस्तों। इन सभी एग्जाम्स में पूछे गए Current Affairs जो कि MPN Academy से टैली हुए हैं, इस सभी की वीडियो आपको इस यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी और हमारे MPN Academy के टेलीग्राम पेज पर भी वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा। आपको इन सभी वीडियोस को देखना चाहिए क्योंकि इससे आपको पता चलेगा कि किस प्रकार से प्रश्न बीपीएससी प्रीलिम्स एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और MPN Academy का इस्तेमाल आप लोग इसे क्रैक करने में कैसे कर सकते हैं। आइए अब बात करते हैं कि उनहत्तरवीं BPSC prelims exam current affairs PDF जो MPN Academy द्वारा जारी की जाती है, क्या-क्या आपको मिलेगा और किस प्रकार से आप साल भर के Current Affairs को सिस्टमेटिक तरीके से केवल 18 घंटे में रिवाइज कर सकते हैं एक बार। सबसे पहला टाइप जो कंटेंट मिलेगा वो मिलेगा वीकली करंट एमसीक्यूज, नेशनल और इंटरनेशनल। साल भर में कुल 50 PDF के लगभग रहेंगे। इसमें बजट और इकोनॉमिक सर्वे भी इंक्लूड रहेगा। एक PDF को रिवाइज करने में 6 मिनट का समय लगेगा, तो 300 मिनट यानी 5 घंटे में आप साल भर के वीकली करंट एमसीक्यूज को एक बार रिवाइज कर सकते हैं। सेकेंड टाइप का कंटेंट है monthly current affairs short notes, national और इंटरनेशनल का 12 महीने का 12 PDF। एक PDF को रिवाइज करने में आपको 30 मिनट का समय लगेगा, तो कुल 6 घंटे में इसे भी आप साल भर के कंटेंट को समाप्त कर सकते हैं। बिहार मंथली Current Affairs, इसकी आपको एमसीक्यूज और शॉर्ट नोट्स दोनों एक ही PDF में अवेलेबल कराई गई है। 14 PDF रहेगा, 12 महीने का 12 PDF, उसके बाद इकोनॉमिक सर्वे और बजट। एक PDF को रिवाइज करने में लगभग 30 मिनट का समय लगेगा, तो कुल 7 घंटे में इसे भी आप समाप्त कर लेंगे। इसके अलावे आपको golden current affairs app based revision test series भी प्रोवाइड किया जा रहा है। इससे आप अपना खुद का इवेल्युएशन यानी मूल्यांकन कर सकते हैं कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। दोस्तों, Current Affairs में तो MPN Academy का कोई जोड़ ही नहीं है मार्केट में। MPN is champion in current affairs. इसके अलावा दोस्तों हमने diamond static GK test series launch किया हुआ है। इसमें आपको अल्ट्रा इंपॉर्टेंट 3000 एमसीक्यूज मिलेंगे विद एक्सप्लेनेशन, और जो पूरा टेस्ट सीरीज है वो 25 भाग में डिवाइडेड है, यानी 25 सेट मिलेंगे आपको और एक सेट में 120 प्रश्न रहेंगे। हिस्ट्री से 30 प्रश्न, साइंस से 30 प्रश्न एक सेट में, बिहार से 20 प्रश्न, इकोनॉमी से 10 प्रश्न, पॉलिटी से 10 प्रश्न, ज्योग्राफी से 10 प्रश्न और मैथ और रीजनिंग के भी 10 प्रश्न आपको मिलेंगे। मैथ और रीजनिंग को छोड़ करके आपको सभी का एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। और पिछले साल की परफॉर्मेंस इसमें भी शानदार रही है। 25 सेट हैं दोस्तों और 24 प्रश्न टैली हुआ है, यानी हर एक टेस्ट से लगभग एक प्रश्न टैली हुआ है। और एक टेस्ट को सॉल्व करने के लिए आपको 90 मिनट्स का समय दिया जाता है। आप टेस्ट को सॉल्व कीजिए और रिजल्ट तुरंत आप चेक कर सकते हैं कि आपका कितना मार्क्स आया है। दोस्तों, ये PDF और टेस्ट सीरीज आपको मिलेगा कैसे? यदि आपने MPN Academy ऐप डाउनलोड नहीं किया है, टाइप कीजिए MPN Academy और इस प्रकार से MPN Academy का ऐप है, उसे इंस्टॉल कीजिए। ओटीपी के साथ आप लॉगिन कर लेंगे। उसके बाद स्टोर सेक्शन में वहाँ पे चले जाइए, आपको कोर्सेस मिल जाएंगे। उनहत्तरवीं BPSC current affairs PDF course और डायमंड स्टैटिक जीके टेस्ट सीरीज, दो प्रकार के कोर्सेस मिलेंगे अलग-अलग हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में। आप जिस लैंग्वेज में ऑप्ट करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट कीजिए।
वहाँ पर पेमेंट का लिंक आपको मिल जाएगा। बहुत ही मामूली शुल्क पर ये सभी कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। कोर्स के कंटेंट सेक्शन में सभी स्टडी मटेरियल और टेस्ट सीरीज आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। वैश्विक पर्यावरण सुविधा की चौंसठवीं परिषद बैठक का आयोजन किस देश में किया गया? In which country the sixty fourth council meeting of the Global Environment Facility GEF was organised? The right answer is option number C, Brazil के ब्रासीलिया में। यह वाशिंगटन डीसी के बाहर होने वाली जीईएफ परिषद की पहली बैठक थी। बैठक में शासी निकाय ने जलवायु, जैव विविधता और प्रदूषण की समस्या से निपटने के प्रयासों में तेजी लाने के लिए 1.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर के संवितरण को मंजूरी दी। शासी निकाय ने कुनमिंग मॉन्ट्रियल वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क के कार्यान्वयन को वित्त पोषित करने के लिए एक नए fund global biodiversity framework fund GBFF की स्थापना को मंजूरी दे दी है। यह जीईएफ एट फंडिंग अवधि, जो कि 2022 और 2026 तक चलेगा, की दूसरी कार्य योजना है। जीईएफ की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बिरानवे के रियो अर्थ समिट से एक दिन पहले की गई थी। नीरज चोपड़ा ने लुसाने डायमंड लीग 2023 में भाला फेंक स्पर्धा में कितने मीटर के थ्रो के साथ पहला स्थान हासिल किया? Neeraj Chopra won the javelin throw event at the Lausanne Diamond League with a throw of how many metres? The right answer is option number B, सतासी दशमलव छः छः मीटर। टोक्यो 2020 ओलंपिक चैंपियन नीरज चोपड़ा, जिन्होंने मई में सीजन के शुरुआती दोहा चरण में अठासी दशमलव छः सात मीटर के प्रयास के साथ भाला फेंक स्पर्धा जीती थी, इन्होंने स्विट्जरलैंड के एथलेटिसिया स्टेडियम में आयोजित लुसाने डायमंड लीग 2023 में सतासी दशमलव छः छः मीटर के प्रयास के साथ लगातार अपनी दूसरी जीत हासिल की। ये थ्रो इन्होंने अपने पांचवें प्रयास में फेंका था। जर्मनी के जूलियन वेबर के सतासी दशमलव जीरो थ्री मीटर के अंतिम थ्रो ने उन्हें दूसरा स्थान दिलाया, जबकि चेक गणराज्य के जैकब वाडलेच, जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक जीता था और वर्तमान में वर्ल्ड लीडर है, छियासी दशमलव एक तीन मीटर के थ्रो के साथ तीसरे स्थान पर रहे। मो जंगल जामी योजना किस राज्य में शुरू की गई है? In which state Mo Jangal Jami Yojana has been launched? The right answer is option number A, Odisha. इसका उद्देश्य राज्य के जिलों में आदिवासियों और वनवासियों के बीच वन अधिकारों को बढ़ावा देना है। इसी के साथ ओडिशा व्यक्तिगत अधिकारों के अतिरिक्त सामुदायिक वन अधिकारों को मान्यता देने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है।
ओडिशा में बड़ी संख्या में ऐसे गांव और अनुसूचित जनजाति परिवार हैं जिन्हें इस योजना से लाभान्वित करने का लक्ष्य रखा गया है। बासठ विभिन्न जनजातियों के साथ राज्य की जनजातीय आबादी कुल आबादी का लगभग तेईस प्रतिशत है, जिसमें तेरह विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह जिसे पीवीटीजी कहा जाता है शामिल हैं। भारत ने किसे हराकर दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ सैफ चैंपियनशिप 2023 का खिताब रिकॉर्ड नौवीं बार जीता है? India defeated which team to win the South Asian Football Federation SAFF Championship 2023 title for the record ninth time? The right answer is option number B, Kuwait को। भारत ने पेनल्टी शूटआउट में कुवैत पर पाँच चार से जीत हासिल करते हुए खिताब पर अपना कब्जा किया। दोनों टीमें खेल के निर्धारित समय में एक एक गोल की बराबरी पर थीं। भारत की ओर से लालियान जुआला छांगटे ने अड़तीसवें मिनट में गोल दागकर स्कोर बराबर किया था। सैफ का गठन वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में बांग्लादेश, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका के सदस्य संघों की स्थापना करके किया गया था। आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि वर्तमान में सैफ सचिवालय किस देश में स्थित है। जामा नेटवर्क जर्नल में प्रकाशित एक नए अध्ययन के अनुसार वर्ष 2019 में वैश्विक स्तर पर बचपन में मधुमेह के मामलों और मृत्यु की सबसे अधिक संख्या किस देश में देखी गई है? Which country saw highest number of childhood diabetes cases and deaths globally in the year 2019 according to a new study published in JAMA Network Journal? The right answer is option number A, अपना देश भारत। वर्ष 1990 के बाद से बचपन में मधुमेह के मामलों में लगभग 40% की वृद्धि हुई है और वर्ष 2019 में दो लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ अस्सी मामले और पाँच हजार तीन सौ नब्बे मौतें दर्ज की गई है। बच्चों में टाइप दो मधुमेह बढ़ रहा है और यह खराब जीवन शैली वैश्विक स्तर पर बच्चों के मोटापे तथा माता-पिता के मधुमेह के इतिहास से जुड़ा है। बचपन में मधुमेह एक ऐसी स्थिति है जहां बच्चे का शरीर इंसुलिन, एक हार्मोन है जो ऊर्जा के लिए रक्त से शर्करा को कोशिकाओं में ले जाने में सहायता करता है, का उत्पादन का उपयोग ठीक से नहीं कर पाता है। तो इंडिया डायबिटिक कैपिटल है वर्ल्ड का, और ये बात बच्चों के केस से भी दिखाई पड़ती है। द्विपक्षीय जापान भारत समुद्री अभ्यास 2023 जीमैक्स कहाँ आयोजित किया गया? Where was the bilateral Japan India maritime exercise JIMEX 23 held? The right answer is option number D, Visakhapatnam.
पाँच से दस जुलाई तक आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में आयोजित जिमैक्स का सातवां संस्करण Japan maritime self defence force और भारतीय नौसेना की इकाइयों को एक साथ लाया है। इस अभ्यास में विभिन्न नौसैनिक संपत्तियों जैसे निर्देशित मिसाइल विध्वंसक, कार्वेट, पनडुब्बी, समुद्री गश्ती विमान एवं हेलीकॉप्टर की भागीदारी शामिल थी। किस देश ने जेनिन शरणार्थी शिविर में एक सैन्य अभियान शुरू किया है? Which country launched a military operation in the Jenin refugee camp? The right answer is option number D, Israel. Jenin शरणार्थी शिविर एक फिलिस्तीनी शरणार्थी शिविर है जो उत्तरी वेस्ट बैंक के जेनिन क्षेत्र में स्थित है। वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में स्थापित यह शिविर वर्ष 1948 के अरब इजराइल युद्ध के दौरान विस्थापित हुए फिलिस्तीनी शरणार्थियों को समायोजित करने के लिए बनाया गया था, जिसे नकबा और अरबी में इसका मीनिंग होता है तबाही के रूप में भी जाना जाता है। इजराइल ने कब्जे वाले वेस्ट बैंक में जेनिन शरणार्थी शिविर में एक सैन्य अभियान शुरू किया, जो दूसरे फिलिस्तीनी विद्रोह जो कि 2000 से लेकर 2005 के दौरान किया गया था, के दौरान किए गए व्यापक पैमाने के अभियानों जैसा ही था। इस ऑपरेशन का उद्देश्य हथियारों को नष्ट करना और जब्त करना तथा विशिष्ट आतंकवादी समूहों को लक्षित करना था। गांधी सागर अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? In which state is the Gandhi Sagar sanctuary located? The right answer is option number D, Madhya Pradesh. Gandhi Sagar अभ्यारण्य मध्य प्रदेश में मंदसौर और नीमच जिलों की उत्तरी सीमा पर स्थित एक वन्य जीव अभ्यारण्य है। न्यूज में क्यों है अभी? भारत में चीतों की आबादी के संरक्षण और विस्तार को सुनिश्चित करने के प्रयास में अधिकारियों ने मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान से कुछ अफ्रीकी चीतों को उसी राज्य के गांधी सागर अभ्यारण्य में स्थानांतरित करने की योजना की घोषणा की है। इस वर्ष की शुरुआती में 45 दिनों की अवधि के भीतर तीन चीतों की मौत के बाद चीतों को स्थानांतरित करने का निर्णय व्यापक भौगोलिक सीमा में चीतों को वितरित करने के सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश के बाद आया है। बाजार पूंजीकरण के साथ दुनिया की चौथी और भारत की सबसे बड़ी बैंक कौन बन गई है? Which bank has become the world's fourth largest bank and India's largest bank by market capitalization? The right answer is option number B, HDFC bank. HDFC और एचडीएफसी बैंक के विलय के बाद एचडीएफसी बैंक 14 लाख करोड़ के बाजार पूंजीकरण को पार कर गया और इसी के साथ भारत की यह सबसे बड़ी बैंक बन गई है। दूसरे स्थान पर है आईसीआईसीआई बैंक, तीसरे स्थान पर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, चौथे पर कोटक महिंद्रा, पांचवें पर एक्सिस बैंक। विश्व के तीन सबसे बड़ी बैंकों की बात करें तो इसमें JP Morgan Chase and company पहले स्थान पर है 417 billion US dollar market cap के साथ। दूसरे स्थान पर चीन की industrial and commercial bank of China है और तीसरे स्थान पर बैंक ऑफ अमेरिका है और चौथे स्थान पर अपना एचडीएफसी बैंक भारत का आ गया है। टॉप इंडियन कंपनीज में देखेंगे तो पहले स्थान पर है रिलायंस इंडस्ट्रीज मार्केट कैप के हिसाब से, सेकंड स्थान पर एचडीएफसी बैंक, थर्ड पर टीसीएस, फोर्थ पर आईसीआईसीआई बैंक और पांचवें नंबर पर हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड। किस देश में 17 वर्षीय लड़के नाहेल की पुलिस द्वारा गोली मारकर हत्या किए जाने के बाद दंगा भड़क गया है? In which country riots have been broken out after a 17 year old boy Nahel was shot dead by the police? The right answer is option number A, France. Nahel की मां अल्जीरियाई और पिता मोरक्कन हैं। फ्रांस के नॉन टायर में ट्रैफिक स्टॉप के लिए न रुकने पर नाहेल को गोली मार दी गई थी, जिससे उसकी मौत हो गई थी। नाहेल डिलीवरी बॉय का काम करता था, साथ ही वह रग्बी का भी खिलाड़ी था। वह अपनी मां की इकलौती संतान था। उनकी मां का कहना है कि उसे अरब मूल का होने के कारण उसे मारा गया। फ्रांस में फैली अशांति को देखते हुए फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रोन ने अपनी जर्मनी की राजकीय यात्रा स्थगित कर दी है। फ्रांस में हो रहे इस हिंसक प्रदर्शन की गूंज पड़ोसी देश स्विट्जरलैंड और बेल्जियम तक भी पहुंचने लगी है। असम से पहली महिला खिलाड़ी का नाम क्या है जिसका सिलेक्शन भारतीय महिला क्रिकेट टीम में हुआ है? What is the name of the first woman player from Assam who has been selected in the Indian women's cricket team? The right answer is option number A, Uma Chetri. BCCI महिला चयन समिति ने बांग्लादेश के खिलाफ 9 जुलाई से शुरू होने वाली तीन मैचों की टी ट्वेंटी और ओडीआई श्रृंखला के लिए भारतीय टीम की घोषणा कर दी है। असम की उमा छेत्री का चयन बांग्लादेश के खिलाफ शुरू होने वाली सीरीज के लिए किया गया है। आगामी बांग्लादेश दौरे के लिए भारतीय टीम का नेतृत्व करेंगी हरमनप्रीत कौर। कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन एससीओ का नौवां अस्थायी सदस्य बन गया है? Which country has become the ninth permanent member of the Shanghai Cooperation Organisation SCO? The right answer is option number A, Iran. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एससीओ वर्चुअल तेईसवें शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता करते हुए ईरान का स्वागत किया। ईरान, बेलारूस और मंगोलिया को पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया गया था। इस शिखर सम्मेलन का थीम था सिक्योर एससीओ, जो 2018 एससीओ किंगदाओ शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री द्वारा दिए गए संक्षिप्त नाम से लिया गया है। इस वर्ष एससीओ के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता भारत कर रहा है। एससीओ 15 जून 2001, डेट याद रखिएगा, को चीन और रूस द्वारा स्थापित एक यूरेशियाई राजनीतिक, आर्थिक, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा और रक्षा संगठन है। भारत और पाकिस्तान किस वर्ष एससीओ में पूर्ण सदस्य के रूप में शामिल हुए थे? Please write in the comment section. Global peace index GPI 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश कौन है? Which is the most peaceful country in the world as per the Global Peace Index GPI 2023? The right answer is option number B, Iceland. Iceland वर्ष 2008 से ही दुनिया का सबसे शांत देश बना हुआ है। इसके बाद दूसरे स्थान पर डेनमार्क, तीसरे स्थान पर आयरलैंड और चौथे स्थान पर न्यूजीलैंड है। इस रैंकिंग में अफगानिस्तान को अंतिम स्थान एक सौ तिरसठवां प्रदान किया गया है। सेकेंड लास्ट रहे यमन और third last Syria. Bharat वर्ष 2022 में 135वें स्थान पर था, जबकि चालू वर्ष 2023 में भारत 126वें स्थान पर रहा। भारत का स्कोर था दो दशमलव तीन एक चार। भारत के पड़ोसियों की स्थिति भी देख लीजिए। भारत की रैंक रही है 126वां। भारत के पड़ोसी भूटान की रैंक है सत्रहवीं, मालदीव ट्वेंटी थर्ड, नेपाल सेवेंटी नाइन्थ, चीन अस्सीवां, बांग्लादेश अठासीवां, श्रीलंका एक सौ सातवां। सिर्फ दो ही पड़ोसी देश हैं जो कि भारत से पीछे है रैंकिंग में, म्यांमार 145वें नंबर पर और पाकिस्तान 146वें नंबर पर। किस कंपनी ने micro blogging social networking site Twitter की प्रतिद्वंदी थ्रेड्स लॉन्च की है? Which company has launched micro blogging social networking site Twitter's rival Threads? The right answer is option number A, Meta. Facebook के संस्थापक मार्क जकरबर्ग की अगुवाई वाली मेटा ने 6 जुलाई को थ्रेड्स लॉन्च कर दिया है। यह एक टेक्स्ट बेस्ड ऐप है जिसे इंस्टाग्राम से कनेक्ट किया जा सकता है। एलन मस्क ने अक्टूबर 2022 में 44 बिलियन डॉलर के साथ ट्विटर को टेक ओवर किया था और अभी इसका नया लोगो भी लॉन्च कर दिया गया है जिसे एक्स के नाम से जाना जा रहा है। ट्विटर के प्रतिद्वंदी के रूप में मास्टोडॉन और ब्लूस्की पहले से ही मौजूद हैं। क्रिकेट वनडे विश्व कप 2023 के बारे में कौन सा कथन गलत है? Which statement is incorrect about cricket ODI World Cup 2023? चलिए सभी ऑप्शन को एक एक करके देखते हैं। 10 टीमें हिस्सा लेगी, बिल्कुल सही जवाब है। इसका आयोजन भारत में किया जाएगा, हाँ ये भी सही है। दो बार की विश्व चैंपियन वेस्टइंडीज की टीम क्वालिफाई नहीं कर पाई है, ये बिल्कुल सही है। दो टीमों स्कॉटलैंड और श्रीलंका का चयन क्वालिफायर के बाद किया गया है, नहीं स्कॉटलैंड नहीं नीदरलैंड का चयन हुआ है, नीदरलैंड और श्रीलंका का चयन क्वालिफायर के बाद किया गया है, तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यही गलत ऑप्शन है। नीदरलैंड्स ने अपनी आखिरी क्वालिफायर मैच में स्कॉटलैंड को 4 विकेट से हराकर वनडे विश्व कप 2023 के लिए क्वालिफाई कर लिया है। Wild life friendly highway projects का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? In which state the wildlife friendly highway projects has been inaugurated? The right answer is option number B, Chhattisgarh. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 7 जुलाई को छत्तीसगढ़ में wild life friendly highway projects का उद्घाटन किया। पीएम मोदी ने 6 lane greenfield Raipur Visakhapatnam corridor के छत्तीसगढ़ खंड के लिए 3 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं के निर्माण का भी उद्घाटन किया। यह प्रोजेक्ट उदंती वन्यजीव अभ्यारण्य क्षेत्र से होकर गुजरेगा। अकेले उदंती वन्यजीव अभ्यारण्य क्षेत्र में वन्यजीवों की निर्बाध आवाजाही की सुविधा के लिए 27 पशु दर्रे यानी एनिमल पासेस और 17 बंदर छतरियां मंकी कैनोपीज हैं। देखिए एक मंकी कैनोपी को। राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग एनसीडीआरसी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new chairman of the National Consumer Disputes Redressal Commission NCDRC?
C. The right answer is option number D, Amareshwar Pratap Shahi, AP Shahi. Madras और पटना उच्च न्यायालयों के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जस्टिस एपी शाही को राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग एनसीडीआरसी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। राजेश कुमार अग्रवाल 4 मई को सेवानिवृत्त हो गए थे अध्यक्ष पद से। न्यायमूर्ति शाही का एनसीडीआरसी के प्रमुख रूप में 4 साल का कार्यकाल होगा। यह उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत 1988 में स्थापित एक अर्ध न्यायिक आयोग है। एफआईएच हॉकी प्रो लीग 2022-23 सीजन का चैंपियन देश कौन सा बना है? Which country became the champion of FIH hockey pro league 22-23 season? The right answer is option number D, Netherlands. Netherland की पुरुष टीम ने 35 अंकों के साथ सीजन 4 का अपना अभियान समाप्त करने के साथ ही एफआईएच हॉकी प्रो लीग 2022-23 सीजन का चैंपियन बन गया है। भारतीय पुरुष हॉकी टीम 16 मैचों में 30 अंकों के साथ चौथे स्थान पर रही। भारत के कप्तान Harmanpreet Singh FIH pro league 2022-23 में 18 गोल के साथ टॉप स्कोरर रहे। किस देश में स्थित उबिनास ज्वालामुखी के विस्फोट के कारण ज्वालामुखी के आसपास के क्षेत्रों में 60 दिनों के लिए आपातकाल की घोषणा की गई है? Due to the eruption of Ubinas volcano located in which country emergency has been declared for 60 days in the areas around the volcano? The right answer is option number A, Peru. ज्वालामुखी राख और गैस उगल रहा है जो वायुमंडल में लगभग 5500 मीटर यानी 1800 फीट तक पहुंच गया है। धुएं का गुबार ज्वालामुखी से 10 किलोमीटर दूर स्थित शहरों में फैल गया है। उबिनास मोकेगुआ में है। यह क्षेत्र राजधानी लीमा से 1200 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में स्थित है और यह दक्षिण अमेरिकी देश पेरू का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। भारत के बाहर पहले आईआईटी परिसर की स्थापना किस देश में किए जाने की घोषणा की गई है? In which country it has been announced to set up first IIT campus outside India? The right answer is option number D, Tanzania. विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर और जंजीबार के राष्ट्रपति डॉक्टर हुसैन अली म्वीनी की उपस्थिति में भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय, आईआईटी मद्रास और शिक्षा और व्यावसायिक प्रशिक्षण मंत्रालय जंजीबार तंजानिया के बीच जंजीबार तंजानिया में आईआईटी मद्रास के परिसर की स्थापना के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। अक्टूबर 2023 में कार्यक्रम प्रारंभ करने की योजना है। तंजानिया एक पूर्व अफ्रीकी देश है और इसकी राजधानी है डोडोमा। भारत ने आयरलैंड के लिमरिक में संपन्न विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 में कौन सा स्थान हासिल किया? What position did India secure in the World Archery Youth Championship 2023 that concluded in Limerick, Ireland? The right answer is option number B, दूसरे स्थान पर रहा भारत।
दक्षिण कोरियाई तीरंदाजों ने छह स्वर्ण, चार रजत पदक सहित कुल दस पदक जीतकर शीर्ष स्थान हासिल किया। भारत ने छह स्वर्ण, एक रजत और चार कांस्य सहित ग्यारह मेडल्स के साथ दूसरा स्थान हासिल किया। भारत ने पदक जीता है ज्यादा, लेकिन फिर भी दूसरे स्थान पर है, क्योंकि स्वर्ण पदक तो दोनों देशों ने छह छह ही जीते, लेकिन रजत पदक दक्षिण कोरिया ने ज्यादा जीते हैं भारत के अपेक्षाकृत, इसीलिए भारत को दूसरा स्थान मिला है। एक उभरते हुए भारतीय तीरंदाज पार्थ सुलांखे ने रिकर्व श्रेणी में युवा विश्व चैंपियनशिप जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष तीरंदाज बनकर इतिहास रचा। भारतीय जोड़ी प्रियांश और अवनीत कौर ने इजराइल की टीम को एक सौ छियालीस, एक सौ चौवालीस स्कोर के कड़े मुकाबले से हराकर जूनियर मिश्रित टीम कंपाउंड स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। भारत के पहले स्वदेशी रूप से विकसित 700 मेगावाट के परमाणु ऊर्जा रिएक्टर का वाणिज्यिक परिचालन किस राज्य में शुरू किया गया है? In which state the commercial operation of India's first indigenously developed 700 megawatt nuclear power reactor has been started? The right answer is option number A, Gujarat. Gujarat में काकरापार परमाणु ऊर्जा परियोजना में वर्तमान में यह यूनिट कुल उत्पादन के 90% पर काम कर रही है। इसका विकास nuclear power corporation of India limited द्वारा किया गया है। यह मुंबई महाराष्ट्र में स्थित एक भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है। पतले प्लास्टिक बैगों पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? Which country has become the first country in the world to ban thin plastic bags? The right answer is option number D, New Zealand. New Zealand supermarket में प्लास्टिक उत्पादन बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश बन गया है। यह कदम 1 जुलाई से लागू भी हो गया, जो कि सिंगल यूज प्लास्टिक के खिलाफ सरकार के व्यापक अभियान में एक महत्वपूर्ण प्रगति का प्रतीक है। न्यूजीलैंड में इन प्लास्टिक बैगों का उपयोग सुपरमार्केट में फल और सब्जियों के लिए किया जाता था। सरकार एकल उपयोग प्लास्टिक के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान का विस्तार कर रही है, जिसे 2019 में शुरू किया गया था। भारत के वर्तमान सॉलिसिटर जनरल कौन है? Who is the current solicitor general of India? The right answer is option number B, Tushar Mehta. News में क्या है? केंद्र सरकार ने तुषार मेहता को तीन साल के लिए फिर से भारत का सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया है। तुषार को अक्टूबर 2018 में इस पद पर नियुक्त किया गया था। मेहता के कार्यकाल को पहले भी बढ़ाया जा चुका है। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट के लिए छह अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल के कार्यकाल को भी तीन साल की अवधि के लिए बढ़ा दिया गया है। भारत में सॉलिसिटर जनरल और अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल केवल वैधानिक पद है। अटॉर्नी जनरल देश का शीर्ष कानून प्रवर्तन अधिकारी होता है। आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि वर्तमान में भारत के अटॉर्नी जनरल कौन हैं। दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन ने स्वयं सहायता समूह एस एच जी की महिलाओं को समर्थन देने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? Which app has been launched by Deendayal Antyodaya Yojana National Rural Livelihood Mission day N R L M to support women self help groups S H Gs? The right answer is option number C, e Saras.
इस ऐप का उद्देश्य सेल्फ हेल्प ग्रुप द्वारा बनाए गए उत्पादन के विपणन यानी मार्केटिंग पहल को बढ़ावा देना है। दोस्तों, जैसा कि बताया गया है, इस वीडियो लेक्चर का PDF आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में अलग-अलग फुल डिस्क्रिप्शन के साथ MPN Academy ऐप पर प्राप्त होगा। दोस्तों, आप इन PDF के सहारे इस आधे घंटे के वीडियो लेक्चर को आसानी से पाँच से छः मिनट में रिवाइज कर पाएंगे, जिससे आपका बहुत सारा समय बचेगा, जिसे आप स्टैटिक पोर्शन पर लगा सकते हैं और अपने टाइम को बेटर मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों, MPN Academy ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिंड कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। चलिए अंतिम प्रश्न को हल करते हैं। भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the chief selector of the Indian men's cricket team? The right answer is option number C, Ajit Agarkar. पूर्व भारतीय तेज गेंदबाज अजीत अगरकर को भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता के रूप में नियुक्त किया गया है। फरवरी में चेतन शर्मा द्वारा पद से इस्तीफा दिए जाने के बाद शिवसुंदर दास अंतरिम मुख्य चयनकर्ता बने थे। अजीत अगरकर उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार तीन और दो हज़ार सात वनडे विश्व कप में भारतीय टीम का हिस्सा थे। दोस्तों, इसी के साथ साप्ताहिक Current Affairs Test Series के इस संस्करण को समाप्त करने की आपसे इजाज़त चाहूँगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में। All the best for your exam preparation.